दास साल जवान किसे नों भी बना सकते तुसी यह गल कह रहें बिलकुल जी बिलकुल पंताली अड़ा बंदा पचवजा दा लगे पचवजा दा लगे यह दे विचे पंताली अड़ा पैंती दा लगूगा सो बिमारियों की एक दवा एक अमरत है इन यह जगा दे विचे काम आंदी है कि यह भी तुसी यह दा वर्ना नहीं नहीं कर सकते मैक्सीमम जो लेडिस दिक्कत आंदी न उन्हों एक्स्टरनल क्रीम्स बगारा होर कुछ दितियां जांदी है बाराहों तसी लख चाहे लगा लो जातक थोटी लगा दूटी अंद्रों सकेना थीक दिन नहीं खनी दिने लगाय अन्द्रों लालति नौट पसक्त करेंदे लैडिस नूँ शाइक कर दे तहां है इवं कहीं पुल ऋवर्षम धालर हैं पूरे तियार खड़े फोजी लड़न दे लई हुमारी लई जड़ा मारी कर देया है आज तक इंडिया दे विच सिर्फ सड़ी कंपनी है जड़ी इस स्टेम सेल नो और ली लेके नोजमान जड़ा के वरी कॉले या स्कूल जान दा हुन्दा ओंदा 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 यह जूड़ा दर्दो रहे है अमेरे ता एह हुनिया चीजा बहुत जड़ा बात के यह लदाख दे विच एक फ्रूट हुन्दा जी एदे विच ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स ओमेगा सेवन और ओमेगा नाइन यह हाड ते लिवर ते अर्थ्राइटिस ते काफी डिसीज दे विच नालाय काम करदा है गा जेडिया बिमारियां तुसी होन तक सुणिया होन गया उनना सारे दाही एक डबीना इलाज हो रहाँ इन्हें जो दो थोड़े बलड दे विच एंटर करना है गा यह उस सेल्स नो एक्टिवेट करना है जिदे करके बमारी होई है तुसी गया भी कैंसर वर्गी बिमारी दे वेच वी लाहे वन दा की हर परकार दा कैंसर हैसना ठीक है नीद लियान दरे लिए कोई नशे दा सारा लेंदे है कोई टैबलेट्स दा सारा लेंदे है कोई लग लग तरह दे नाड़ ए बहुत अच्छा साधन है जिना थो नो एक साउंड स्लीप आएगी अगर थो नो नीद अच्छी आगी पांच्छे वे थोड़ी जाग खूल द सश्रेकाल डेलीबोस पंजाबी देख रही हो तुसी ते मैहा कूबर जोट सिंग जे अजोके समय दी गाल कर देया ता बिमारियां लगातार ही वद्दियां जारिया ने ता कारकर हुन बिमारियां पहुंच चुके हैं काफी खतरनाक बिमारियां जिस्ते पिछे कारण वाक जदो इनना गाल बात कीती है सनुए पता लगया भी एक डबी नाल ही एक काफी इलाज कर देया याण की जेडियां बिमारियां तुसी होन तक सुनियां होन गयां उनना सारे दाही एक डबी ना इलाज हो रहे हैं उन ओ डबी की है उस दे बारे उन जमेह थे डॉक्टर साड सब् sous कुर मुझूद ने औना गयल बत कर देयां औना तो पुछ देयां भी असल देवेच इस देवेच है कि यह अते किस साब नाल एक काफी वडियां वडियां बिवडियां में सब्सक्राइब टीमेंपोटे क्वेसे सोगे में में सपोची साड़wr ये था बर 50 प्राम काइब्सक्राइब précत सकति ही उड़ी बिंगें 167 कि ईपあैं पुछ देयां भी एक डबी नाल किस तरीके ना इलाज हो जाना नहीं टार टेली पोछतें बहुत स्वागत कर देयां शुक्रिया जी गुर्जोजी शुक्रिया तन्वा तो डबाथ बहुत मैं शुरुवार दे विच गाल किती तिसदी गल कवांगा भीएक डबी मैं गल गिती दर्शकान वो डबी भी देखाओ ते एक डबी नाल तुसे कहनते हैं यसी वाकवाख इलाज करी जाने है की ओले वेच भी ओने ऐलाज कर दो दे या मैं आजकल स्टेम सेल ते कम कर रहे हैं, आज़े टेम दे विच जेसे सावनाल बुमारियां बहुत तेजी दे नाल मानुपता ते अटेक कर रहे हैं, अम्यून सिस्टम इनने के वीक हो चुके हन की श्रीर दे विच कोई द्वाई कम नहीं कर रही है, हुण असी स्विट्जर कंपनी दे नाल कोलाबरेशन करके स्टेम सेल ते कम कर रहे हैं, असी स्टेम सेल इथे इंपोर्ट कर रहे हैं, जिदे विच असी आज़े देखो दोन में देखाना, स्टेम सेल दी एक पुड़ी है, जिदे नाल एक पाउच डेली खान दे नाल सदे श्रीर दे विच जड़ साध्य श्रीर करोड़ां सेलना दे नाड़ मिलके बनेया है जेटे सेल है सेल तो बाद टीशू बनदा है टीशू तो बाद ऑर्गन बनदा है ऑर्गन तो बाद बाद बॉड़ी बन दी है साध्य श्रीर दे विच्च दोसो प्रकार दे अलग अलग तरह दे सेल हन जी दे विच्च स्टेम सेल, एपिथेलियल सेल, एंडोथेलियल सेल, प्लेटलेट सेल, स्केन सेल, मसल सेल इस तरह दे दोसो तरह दे सेल हुंदे हन जिदे विच एक WBC सेल है साड़े ओ श्रीर दे हरेक तरहां दी कोई ब्मारी दे नाल लड़ दे हन कोई भी जदों सानू ब्मारी हुंदी है साथ पहला साड़े सेल उना नू उना दे नाल ब्मारी दे कटाणूआ दे नाल लड़ दे हन जिदे साड़े बॉड़ी दे स्टैम सेल है इन्ने के सूजवान स्टैम सेल हुंदे हन जदों कोई किसे टाइप दे मालो स्किन सेल दे साड़े बॉड़ी दे विच काट मात्रा हुना ही महसूस हुंदी है बमारी बड़े लेवल दी आगी है तो उनना ने अपने अपने अपन स्टेंप सेल लेंड दी लोड बारी रूप दे विच्छों जेड़ा की पहला कोई पॉसीबल नहीं सिगा स्विट्जर लेंड दे साइंटेस्ट डक्टर फ्रेड जूली ने इस चीदी इन्वेंशन किती है जेड़े नाल की उन्हें ने ग्रीन एपल और ग्रेप्स दे विच्छों स्टेंप सेल एक्स्टर करड़े जेड़ा की विच्छा ईकुलेंटो हूंों बड़ियां बड़ियां गंभी इर बमारियां ठीक किती हैं जेड़े पेशेंट्स नूँ जवाब भी मिल गया करो उना नूँ भी दवारा असी इस चीज दे नाल स्टेंड कीता है तुसी क्या स्टेंप सेल जड़ा है ना बोड़ी दे वेच बाकी जमें वाइट बलेट सेल शुन देने ता ओना दी जगाला नहीं तुसी क्या भी कैंसर वरगी विमारी दे वेच भी लाहें बना की हरपर कार्ड कैंसर आजिक हो सकता है अगर ता पेशेंट साधे कोल पहला ही अच्छी स्टेज दे विच आ जानदा है आम तोरते पेशेंट साधे कोल उदों आन्दे है जो फोर्थ स्टेज दे पहुंच जानदे हन कीमो थ्रैपी करवा के रेडियो थ्रैपी हो और भी modern sciences दे हरेक लाज करान तो बाद आनदा है अ अगर उन्हों कैंसर डाइग्नोज होंदा है का साधे कोल आवे असी उन्हों बिल्कुल ठीक कर दांगे जी बटी काल तुझी रिगॉड कहा रहे हो है सर पेशेंट साधे कोल आंदा थोड़ी लेट स्टेज थे है उदे बावजुदी पेशेंट नो रलीफ मिलता है बहुत इस हर कार देवेच होगी ता की ये डाइबेटीस देवेच भी जड़ी तुझी कहा रहे हो भी स्टेम सेल जड़े ने उन्हों फाइदे मांद होनगे क्योंकि ए हुन हर कार चे पोंच गिया बड़े आनू प्रॉब्लम होगी है तो अड़े आस पास ही इसी जे गल कर देया क्योंकि डाइबेटीस एक इंबैलेंस होई होई है जदो आसी उन्हों दवाई खानने आए ते ओ बैलनस हो जानादी है गी है बट जो मौडर्न साइंस ती है दवाईया है ओदा सिर्फ एक देंदा ला जाए ओ साड़े बलड दे विचे जड़ी शुगर है उन्हों ठीक कर दी है पैंक्रियाज नो वर्किंग ते नहीं लेंदी है इस करके द्वाईयां खान दे बाव्यूद भी सानु होर बमारियां जिस तरह की किड़नी फेलियर हो गया आई साइट वीक हो जान दी है इसकिन दी प्राबल्म हो जान दी है डाइब्टिक फोट हो जानता है गा ते इस कोई दी dość कोई द्वाई बंध कर दे जो पेशेंट द्वाई खा रहा है यसे नाडवाई करन दे नाल रही उदिया जो है पैंक्रियास वर्किंग ते आ जाएगी सलोली उदे डॉक्टर ही अपने अब उदी द्वाई बंद करने गए थर्ड ली जेड़ा डाइप्टीज दी बजाज दे नाड़ शरीर दे विच नुकसान हो रहा है उस चीज़नों बहुत वदिया रोक थाम कर दी है अगर एक हांदे रहोंगे जाएप्टीज दे कारण जडियां होर बमारियां वेट लॉस हो गया जा होर कई बमारियां लग द दी है किस दी बांध होई भी है के नहीं कि हमें कह रहे हो कही पेशेंट्स दी द्वाड़े बांध हो गी है और सिर्फ एही खारे ने दोटली बांध है इवन पैंक्र इंसुलें तक दी डोज रिडूज होगी है जिना नो दोवरी लगदा सिगा चौंती-चौंती यूनट लगदा सिगा आज चार यूनट तेनी यूनट ओभी कदे लांदे है गया है बट उना दा हून पैंक्रिया द्वारा वर्किंग करना शुरू कर देता हूना ने एक बिमारी तास अनुपता ही लगदी हो जान दी है लोकी आई फिर दे रहन दे लोकी केंदे शायद मेनू कि तरहन दे बादा है बर वसल दे चैज जड़िया दिमाग दे चायां दिया ता कि अपना कम भी नी कर पानदा तुछी जमें मैं पीपर भी पाट रहा सी ता पता लगदे अब फिर्टेशन द्याई चिला गया है उंक इस पर कारनल होंदा है लोका नो जरूर है समझाओ गली देप्रेशन को कि ने पाइप मारें रखेस्टय बिदर निई नाओ है कोई देपेशन भी मारी साल्पा टेख प्रीमारी थे जान रहे हैं कि नो फो जान यौने उस्टार हो, ऑलजै को पेशन चले जी भूदा है और तो ठोड़े इंटेक करते हैं ति इंटेक्ट करते हैं तो ब्रेन सेल्ग करते हैं जदेना रर्लेक्स मेसूस करता है और जिए नीद उसनों फीकाने शुरू हो जंती है कि कामकरल तेयान लगना शुरू हो जन्ता है तो बाहरा जांता है किना को समा लगता जरूर मैं समा भी पुछूंगा तानु की लगता डेसा आम नाल डिप्रेशन देविच बार आनू एदेनाल किना को समा लगेगा देखो अगर ता पेशेंट बहुत ज्यादा हाई हाई मैडिसन ते लग गया हुए बहुत स्ट्रॉंग मैडिसन ते लग गया हुए उन्हों तो चार चे मिनने लग सकते हैं अदर्वाइज फर्स्ट वीक देवेची पेशेंट नू रिलेक्स बहुत ही वदिया एक गैरी ते मिठी नीद आनी शुरू हो जान्दी है जदों तो आंदा दुनिया जाए भाड में तो उस तो आज दो को जदों तो नू नीद अच्छी आनी शुरू होगी आम तोरते सवनों बड़ा कारना है लोकानू नू नीद बहुत कट गई है गी है नीद ले लेंदरे लिए कोई नशे ता सारा लेंदे है कोई टैबलेट्स ता सारा ले ले रहे हैं कोई लग लग तरह दे नाड़ उधे बावजुत भी चार पांच कैंटे नीद लेंदे है जिदे करके डिप्रेशन दी मात्रा जो एक तोनू गैरी नीद छे साथ ता अठकेंटे दी नीद आगी है तो तुसी बहुत वदी अगले दिन रिलेक्स में सूस कर मेरा भी सवाल है आंकर आम देखते हैं नोजमान अज कल सोना कटा आता है और फोन माल ज़्याँ त्यान हो गया है आशी कामतों आने हैं कामतों या कई वरी बंदा कोई कह सकते हैं भी नोजमान जड़े स्टडी भी का रहा हैं तो बाद उन्हें फोन ही देखी जाना राथ- टाइम चार कंटे नीनद, तेने कंटे दी नीद, पांचे कंटे दी नीद, पांचे कंटे दी नीद, फिर फेर काम पते जाना, एद किते दाख जा सकता है अगर एज बंदा जानी, अपने जॉब ते अपने बिजनस ते अपने जित्थे भी कामकार कर दे जाना है वो यूजली छे नो दास वए तक वो सोज आंदे है ठेक ना पर नो दास वए पैंड दे बाजू दी उन्हों नीद नहीं आंदी है कि बड़ ए बहुत अच्छा साधन है इतना थोनों एक साउ बहुत वदी है एक दो देना देवेची थोनों डिपरेशन दे वदी एक वीक देवेच आसी पेशन्स दे बहुत वदी है रिजल्ट ले जिना नो टैबलेट खाके भी नीद नीद सी आंदी तो मैंना के एवी पुछना चमांगा फीमेल्स नों ना काफी प्रॉब्लम सुन इस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोनों दो हार्मोन है गया है जिना इंबैलनसिंग कराथिज पिदा हों दियाँ जिदेवेच ओवेरीयंस रगी फेवरायड़ हो गया है ठीकत जादा घरडीया है एक उधे उस तो लावावा अजकल जो सबनों बड़ी समस्जारा अरहिये अब उमर तो पेला लेडिज दा, स्किन दे बहुत ज़ादा वी उनना दा चेरा पेशेंट सांदिया हैं वो आके कहन दे भी अपना मेरी उमर दा है पैंती साल ते मैं लग दी पंतारी साल दीया हैं, उनना दे स्किन चुरियानिया शुरू हो जान्दीया हैं, उदे उत्ते ब बहुत ज़्यादा वदिया रजल्ट है, दो तो तेन में देविची स्किन दुवारा टाइट ऊना दी हो जान्दी ज़िए के गर्दन दे उपर जादा तार लेडिज दे विचे स्किन लंक जान्दी हैं जहां इन जाए जादा हो ना दी इसकिन बड़ी हो जान्दी तो उस टैम सेल एक नमी करांती आई है कि जड़ी कि सिरफ इंडिया दे विच सदी कंपणी ना स्विज कंपणी है जिना दे नाल असी इना दा क्लाबरेशन होई है सदे अपना मेबले कंपणी स्वेटर लेंड दी तुसी अपना यूट्यूब ते नेट ते देख सकते हो इस कंपणी दे तेरां कंट्रीज दे विच काम चल रहे हैं एक लग तो ज्यादा इना दे एंपलाई है क्योंकि आज दे टैम दे विच लोकी मौडरन साइंस तो थोड़ा जया इदन नो आना शुरू होए ने तांकि द्वाईयां दे बहुत वदिया रिजल्ट नी मिलने काम कर दिया अगर थोड़ी बॉड़ी अच्छी है थोड़ा बॉड़ी दा इम्यून सिस्टम जेड़े की बमारी थोड़ा कुछ नहीं बगार सकती एथोड़ी इम्यूनिटी साधे को कहीं पेशेंट्स विदाउट हैविंग एनी डिजीज एनो अद्दा सैसे डेली इंट बहुत ज्यादा एक कद्दा प्रसेंट रहे जन दी है कि यह क्योंकि इन्हें अंतरों जदो थोड़ी एक बॉड़ी नूँ थोड़ी बॉड़ी दे पिलर स्ट्रॉंग है तो कोई बमारी थोड़ी थोड़ी नहीं करेगी बमारी ओधों ही एंटर करेगी जदों थोड़ी बॉड़ी वीक होनी शुरू होगी जो दों बॉड़ी वीक होगी है तो हमारी थोड़ी थोड़ी था टैक कर दी है तरव मैं दो विच्छे एक और बरी सवाल एदे ते या ना जमागा कोई कोई तुसी कहा भी लेडिस थी स्किन कहीं वरी देख देयां भी जदा होना दी हो कि अपना काम करना है कुछ बुमारियां ऐसी हैं जिना बारे थोनु भी नहीं पता बॉड़ी दे अंदर पैदा हो रही है उना दे विच्वी उनानों भी इना ने बिलकुल साफ कर देना है कुछ बुमारियां क्योंकि आहम तोर थे यसी जदों डॉक्टर्स दे कोड जाना देखो मैं तोनों एक छोटी जग्जांपल देना पहले टेमा देविच ना अपना कार्चे लाल्टें जगांते हों दे सिगे हैं ना लाल्टें दा शीशा जिना मर्जी तुसी बारों साफ कर लो आम तोरते की है मैक्सिमम जो लेडिस दे दिक्कत आं दीना उन्हों एक्स् अन्हों रीक्टिवेट करके रीजुविनेट कर दी है कि यह जिदे नौल स्केन दोरा पेली पिजिशन देवेच आ जान दी है कि एन्व एंटी एजिंग वी कहनते हैं एंटी एजिंग मतलब भी पंताली अला बंदा पच्वंजा दा लगे पच्वंजा पैंट दा लगे अगर दो तेन में इन्हों कॉंटीनु यूज कर लेंदा वो इटसल्फ देखन के भी यार मेनू फर्क लग रहा है ठीक ना बारों कोई दुनिया दी आसी क्रीम नी है कि सेकंड ली इन्हें जदों इस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोण हार्मोंस नू देखो दोनों हार्म ब्लेक इसली होंता है एक वाइट इसली होंता है उना दून जो बैलंस करना था स्केन बहुत अची टोन उधी निकल के आंदी है गिए जिनु अपड़ कहने ना भी स्केन देविच निखार रंदा है का इवन कहीं और डाग कलर है गा जिन तों काले रंग तो पर्शान है के अभी मेरी डेवेडे स्केन काली होंती जा रही है किया ओभी अगर रहनों शुरू कर देना अंदरों बिल्कुल स्केन जाम तो ते लेडिज नु चाहियां दी समस्या हो जान दी है तिक ना उधे विच बहुत अच्छे रजल्ट है खासकार एदे स्केन दे विच ता सब्सक्ते चाहर खाली आए पुदू कर जा मेंहें तो चुम नहीं कार सागाओ उनल्कुल अगले अप आगए मारीआ देश्याशं करते हैं तो सी बहुत जादा काल सितार मेका श्यून काल कर से आम जो डॉक्टर दी गाल कर दे हो कहने भी पेड तो बिमारियां शिरू होना है जी बिलकुल देखो लिवर साधी बॉड़ी दा सवनालो बड़ा और अर्गन है गा एर राइट साधी दे स्वेटेड होंदा है गा एदा की काम है एक बॉड़ी दा डिस्ट्रिबूटर है गा असी कुछ भी इन्टेक कर दे हैं कुछ भी खानने है तो बहुना लेवर जाना लेवर ने अगे हर एक और अगन नो उधे साव दे नालो उधी डाइट पंचानी है गी म्रें नो उधे साव नालो मूदी डाइट पॉंच आनी है पर जे लिवर खुद बमार हो गया लेवर पहले स्टेज होंदी है फैटी लिवर जिन्हों कि आज काल दे टाइम दे बिचे डॉक्त बहुत जादा तबज्जों नहीं दिन दे आज दे टाम दे पिचे सौ चो सतर असी बंदे आदा फैटी लिवर आएगा डोक्टर कें दे च्छड़ों है रहे लेटी लिवर कोई गाल ज़ते आजनता है असी लिवर सरोसे तक दे पेशन्ट ठीक इत्ते है जिना नों डॉक्तर्स बोलों जवाव हो चुक्किया सिगा उना दे इसाइटेस होना शुरू हो जानता है इसाइटेस मतलब पेट पानी पर ना शुरू हो जानता है गा जेड़े के फिट टैपिंग कर अब तोनों ही रेंजमेंट करना पेंदा है गा उदे बाव जुदी पचीती लखल पे अलागे भी तुसी ओदे विच अपना संतोष्ट नहीं है ओधे इसाटिस्वाइड एर्जल्ट नहीं है ठीक है ना क्योंकि मानलों एक साट साल दे बज़र्गनू पची साल दे अपने अपने अपनों स्टैबलिश नहीं कर पाना चलो असी कहने है अगर तुसी करवाना थे साटी दो में ने दवाई खाके देख लो अगर थोड़ी बापसी हुंदे ठीक है नहीं तुसी करवा लो ठीक ना बट इसे नाल लिवर दे विच भी मार्वलस रजल्ट है गे क्योंकि जदो लिवर इटसेल्फ एक का और गन ऐसा जड़ अपने अपनों आप रपेर कर दा है ठीक ना लिवर नो थोड़ा टाइम देओ 22 डेज देविच लिवर अपने अपनों रपेर कर लंदा है चोटी मोटियां बमारियां जिद्दा की हो गया जॉंडिस बगरा हो अपना लिवर दा टेस्ट करवान देराना चाहिदा है जिदना पता लगदा है भी थोड़े श्रीदे विच कोई बमारी ता नहीं है कि लिवर जदो थोड़ा ठीक है तुसी 70-80% ठीक है कि जदो थोड़ा लिवर खराब होना है उदे नाड़ा हरेक औरगन नों उदे दोड़ा डाइट नहीं पहुंचनी नर्जी नहीं पहुंचनी है कि इस करके दूजे यंग भी डे बाई दे वीक होना शुरू हो जानते हैं तो लिवर दे विच भी यदा बहुत ही मार्वलस है जोड़ों स्टेम सेल तुसी एंटर करने है कि एना ने उदे इवन देको सिर सिरोसिज दे विच की हुंदा है मौडरन साइंस कह रही है भी असी उस तो बापसी नहीं कर सकते पर साड़ी साइंस लिवर सिरोसिज तो भी जोड़े टिशू डेमज हो चुके है उन्हों दवारा री एक्टिवेट री जेनरेट करके उन्हों भी बापसी कर दी है सब तो अगली स्टेज को चुंदी है कि उस तो बाद कि अगली स्टेज हुंदी हैً भी लोगा होना शुरू हो जाना है हुस तो बाद डे वडे थोड़ा नार के निवेंवाल हो जान दी हैं हैं तो बैते ही अभी ऐसी पेशेंट नो सुझेस्ट कर दे हैं अभी अगर थो नो लिवर सरोसिज है एका इप स्टाटिंग अगर थो नो फैटी लिवर हो गया ते थोनों इस चीदा इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि अपा जरूर चौथी स्टेटे जाकर ये लाज वालनों जाहिए उस तो पहला ही आसी इस ते बापसी कर सकते हैं और अगा कमाल कोसे आऄ है यह तोटी बाडि कोई थोटी बाडि ने ही ठीक खननी हैएं फ।द्टी बाडि नो एड़ा इस खान्दे किसे हор बाडि ले है हैं साण्दी कोई होर बाडि हो थीक हो पाल्य तोड़ी बोडी स्ट्रोंग है थोड़ी बोडी थी हरे एक सेल एक्टिवेट है पूरे तियार खड़े फोजी लड़न दे लगी नहीं लड़ाई कर दे ते जड़े साथे चीज साथे अंग खराव हो रहे ने उन्हें दी रिपेर करनी है ने उधी जगते स्टैम सेल ने अध पूरे देते बड़े जड़े कैने अभी बदिया थे ते ताटी बोडी नो होनो किसे भी बारी ना लड़ते है आज तक इंडिया दे बेच सिर्फ साधी कंपनी है जड़ी इस स्टैम सेल नो और ली लेके एनू के अधे प्लांट स्टैम सेल ठीक है ना ठीक है विच विच स्टैम सेल होनता कि अधे टैम बच्चे यह अपना उनु केंदे एंब्रियो नारू जीनु केंदे हैं उनुन स्टोर करना शुरू करता है उदे ना भी बहुत बड़िया बड़िया वमारियां दी अलाज होंता है ते इस टैम सेल है जड़ा एप यूमन बोडी दे एक्वल अठेगा है जी अधे बच्चांगा भी जिस से इसते लोग की गाल नी करना चांदे पर प्रॉब्लम बहुत ज़दा बाद गी है उदी गल करते हैं ता हरकेसे नुन लोड़ि पेंदिया व्या तो बाद जे गल करते हैं ता कि वी बच्चा होंते वेच भी बड़ी जिस करके हो दिया है गी है जो दो साघी डाइट ठीक नि एँए हैं असी केमिकल पैस्टी साइड ऐ चीजां खा रहे हैं बार दा फास्ट फूड जंक फूड ऐच जी जां खा रहे हैं तो डे बच्च और अगर साघी होर औरगन एफेक्ट होना ते साघी सेक्सोल औरगन स तोग देविच किया मैंस्टुल पीरियड नी ठीक है रहे जिदे करके उननु बाच्चों गरब तारंकरन दे विच परशानी आंदी हैं गी है ते जो मेल हैं गया है उनना दे विच भी काफी समस्या आंदी हैं गी है जिदा के तुनु दस्चे भी सौ बिमारियों की एक दव पर इनु इस सावना लगाना इट से पार्ट ऑफ डाइट एक डाइट दा हिस्सा बना के मैं पुछ लगा जी भी खाना के दा एभी समझाओ लोग कानू भी असल दे वेच लेडा के दा भी ऐसी एस वीडियो ना लोग कानू भी दास चेकिया भी एक किद्दा जे सेवन करन देखो एस वेरे खाली पेट खाना होंदा है एदे विचे डेड़ ग्राम डोज होंदी है किया इस सिद्धा इंसर्ट अपना टंग दे निच्चे जीव दे थले रखना है गा एक त्रू साथे सब लिंगल ग्लैंड जीव दे थले साथे पोर होंदे है जिना दे थू साथे डिरेक्ट ब्लड दे विचे चले जानता है बक्की जड़ी रिमेनिंग द्वाई है उस तो पांज मेंट बाद एक पानी दा गलास पी लाना है ठीक है ना ओ फिर रिमेनिंग द्वाई साथे स्टमक दे थू अंदर क्लेंजिंग कर दी है कि हर एक जगा ते जित्ते सेल्स ज खासकर नस पानी पींदिए यह参ँ बड़ी बन्द वी निच आपने वरक ते बटते वे जैनते पानी वी पीना देखो साव तो ज्यादा समस्या पानी काठ पीन करके आंदी है गेले कैगी ने को कीड्नी दी प्रावलम केडून अएग गाल ब्लेंडर स्टोन आ रह है इसा जेड़ा चार लेटर पानी पींदा रहेगा उन्हों पहले हवते देवेची इनना वदिया रिजाल्ट आना शुरू हो जाएगा उदा कोई पेट दी समस्या नहीं सेगनली पेट दीयां बमारियां कॉंस्टीपेशन आज बहुत वड़ी बमारी हैं ठीक है ना जिन्हों कॉं एक अमरत है इन्निया जगा देवेचे काम मांदी है कि या भी तुसी यह दा वर्ना नी नी कर सकते ठीक है ना एक तो इलाहे बंदेशन बेलकुल बेलकुल थायरेड भी देखो ओवी एक इंबैलेंस होया होया ठीक हार्मोनल डिजीज है ओधे असी पेशेंट ठीक किते था अपना एक तब मटापा बच जांदा है पर थायरेडिजम ते विचे उकेंदे मैं रोटियां तो खानी है बर लगता है इन्ना भी सारे कार्णी रोटियां मेही खानी है बट ओक होगया है पानी दा गलास भी लगदा हो ना नू ठीक हो ना श्रीर फुली जाओगा इन्ह ज स्लोली पर थोड़ा पेशेंस रखके अगर द्वाई खाएगा ना पर एज जदों ठीक हो गया दो द्वारा बमारी लगेगी नहीं अगर पेशेंट साधे साव ना हां जी जाड तो खतम होएगी वेलकुल जी तुसी के अभी थायरेड आले पेशेंस ना वेट करदा है पर तो डीज ना क्योंकि मैं तुन पहले दास के अधिया ने बमारी ते काम ने थोड़ी बॉडी जो रिक्वाइर्मेंट उत्ते काम करना है तो डी बॉडी देजिए बड़ी अपना जे वेट रिक्वाइर्मेंट है यह वैसे इक्वल बेट अज तैम देवेच असी जो सा देजिए अज तैम देवेच पेशेंट काफी साधे कुलांदे है। देखो उदा सभ तो वड़ा कारना है दो बमारियां ब्लड प्रेशर और शुगर जिननों है दो बमारियां उननों किड्नी फेले रहोंडे चांसे बहुत ज्यादा हो जानते हैं देखो जदों किड्नी फेले होगी पेशन नहीं को अधम सदन शौक लगदा है गाया वह डॉक चार पॉइंट ते पहुंच गया यूरिया जड़ा ड़ने खुराब होनी शुरू हो गई में वर्किंग करना बंद करता है अच्छा ओधे विच की है जदो एक वरी थवड़ी किड्नी खुराब होगी ते मॉडर्न साइंस्थे दो एलाज है जहांता एनू तुस्ही दिला लाट आपना एक ब्लड रिलेशन देवेया होना चाहेदा है का पेशेन न्यूंट इंट यूनिट लगे हो ने आओ हफ़ते वाद पंचे दिनावाद डालस पर चले जो जीदा की पेशेंट इक टाम तो बहुत इनना के ज्यादा इरिटेट हो जांदा है डवाइस कर वाण दे लेए छार पंच शी कांटे लगदे है न वाज डीलस क्राकर जांदा अगले डायलसी दा इंतिज आर होंदा हुनों एधिडिए stay missile lei पिधिड़े नकिड़िणिजेड नैफरों गया ने ने बान्थ यटीडी केमर कि अधिड़नी एक्थिड्वेट करता हैं ऐसे नलसी केड़ने नारीच्टिवेट होना शरूरू हो जांती है है कि अधिड़ने कृंठी नारीर इंड़नी दे साथे जबना जदो हो ते डॉक्टर ने करना डैलसिज करवा लो एने थोड़ा स्लोली पहला ना ओड़ से डियूरेशन बतानी है थो नू पंदना देन बाद जा मिने बाद कर्मान दी लोड पैगी जदो आठ नो तक पॉंच गय करेटने अब लाद दूजेती जे मिने बाद उदा डैलसिज बंध हो जानता है जो दो डैलसिज बंध हो गाएपेशन अपने अपनो बैटर फील करना पर उदे विछ यहali एक घाना कारिया जड़ा किड़नी नुख्विशान कि अलगि तो डाइट चार्ट मुण Tribal और उट्वाइ च्जब करें वछी में डायाइट प्रॉब तुसी खाके देखो पेशेंट पहले देनी पुछ जोगा कि दन ठीक हो जोगा अब तुसी यह शुरू ता करो पहला थेक ना बमारिया इडिया बटिया थे अपार रिजल्ट दूज़ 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 देखो जदो किन्नी पेशेंट दी क्योंकि उधी भी स्टिमुलेट करने बौडिय और उधी चिज़्या स्टिछ नंग करना ऑग एच जी जना वा धाण बंड दूज़ द्सट्रहूंग ब्नान जिदे करके होडी होडी होड़ी थोडे जो रिक्टिवेट हो जने ते नोजवाना छोग हो ग्या और पहला दशायख लिष्यों न सब्सक्राइब करते हैं तर नोजवान जड़ा हो गया नोजवान जड़ा के वरी कॉल या स्कूल जानदा हूंदा ओही कैन लगें लगेंदा यह जोड़ां दर्टो रहे हैं मेरे ता एह हुझी अची जहां बहुत ज़दा बात किया जी बिल्कुल अजकल अर्थराइटिस ग यूरिक एसेड जो थोड़ा एक साल दास पॉइंट तो ज्यादा रहना शुरू हो गया थो अनुह हर हालते वेच अर्थराइटिस होना ही होना है और अर्थराइटिस भी ऐसी बिमारी एक बारी होगी हो दा बापसी नहीं है तर एक टाम तो बाद थोड़े बाड़ी दे औ पर लेंब लो टेड़े होने शुरू हो जानते बड़ी पैन फुल बमारी है गी है उदे नाल असी हो रहे है कि साड़े को पड़क्ता है थी वक्तरन यूस ए लदाख दे विच एक फ्रूट होना जी ठीक न एदे विच ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स ओमेगा सेवन और ओमे श्चाइब है अर्थ्राइटिस दे विच वे मार्वलस रजाल्ट है कि टेड़े पेशांट खाकर के गोड़ियां दर्धां दिया उस तो बाद भैंगि सोलूशन नहीं थी ठीक ना र्ड़ा इन लिगना कान तो बाद उना दियां दू लुडियां भी अशाली इसे ऐसे पेशेंट जड़े बिलकुल अपने ट्वाइलेट बात्रूम जान जोगे भी नी सीगे, लत्वा नी हला सकते सीगे, फेस दे उना नू पैरलाइसे सीगा, वो सारे इदे नालक्यों कि इन्हें जदो थोड़े ब्लड दे विच एंटर करना है गा, इन्हें उस सेल्स हाट दी गाल किती हाट दी प्रोब्लम बहुँ जदा होगी है, ते अज कल ता कहना नी चाहिएदा, विससे कई वरी खबरा भी है होजे सुन देया, भी बड़े बड़े एक्टर्स जड़े ने, एकको दम पता नी लगया, हाट फेलिर एको दमी, कुछ भी नी पता लगदा कोई एक्सराइज करदा भी है, कोई नॉर्मली तुरदा भी है, वीडियोस भी देख देया है, भी बंदा रामना करो बार निकले आंदा, रामना तोरी रहांदा, उससे टैम डेक जानदा, उससे टैम ही खतम हो जानदा, जी बिलकुल, देखो उधे लेवी की है, साड़ा नाल जहां साड़ी लेक ओफ एक्सराइज है, ना चीजा बजाना, साड़ा हार्ट दे मसल भी पूर हो जानदे है, मैं तुन दसे है, साड़ी बोडी दोस्तरा दे मसल है, स्टैम सेल जाके उधे हार्ट मसल दी जगा ले ले लेंदी, जड़े मसल पूर है, उन्हों पतला जिदा नहीं है, गड़ी दा तेल चेंज कर दे हैं, उस तरह हैं तेल चेंज करना दा कम है, जदो थोड़ा खून पतला हो जाएगा, कोई कदे थोनों हार्ट दी समस्या नहीं हो सकती, असी कदे हार्ट लिपिड प्रफायल एक टेस्ट होंदा हो जरूर कर वालना चा ते नाल दौई ता अमरत अलाई काम कर दी है, जी ब्लड प्रेशर देवेचे, आज कल हर चोथे बंद नूँ ब्लड प्रेशर दी समस्या आगा, ब्लड प्रेशर जेड़ा बंदा तेन मिन्ने साथ यह द्वाई लगातार खालेगा, उदी स्लोली मेडिसन दी जड़ी अप जे सही तरीके ना खांदा है ता बांद वजेगी, बेलफुल बेलफुल, बेलफुल, देखो ओ अलाज थोड़ी है एक दिन तुसी 20 साल द्वाई खाली है, 20 साल एक दिन बाद जो द्वाई नहीं खाली अगले दिन फिर बाज जाना, उद अपनी डेली दी डोज है ठीक है पर इने पकल आज करना है, जिनने एक साल लगा थार खाली ना, देखो कुछ पेशन ना, साड़े कोई बमारी दे करके उना ने शुरू कीता सिगा, ओन कहरे भी डार सावा से इनूं कॉंटीनू कर सकते, आसी क्या करो, इससे पार्ट अफ डाइट थो नो जिन्दकी ची कु प्रेशर, हाट डिजीज, आज कल हाट अटेक दे हैं, हुन सर्दी आ गया हाँ, हाट अटेक दे के सिसे बहुत ज़्यादा इनक्रीज हो जानते हैं, ठीक है ना, तो एदे लिस आफ तो पहला अपने आपने आपनों प्रटेक्ट करो, बमारी तो पहला अलाज करो, बमारी अधर दो क्रोड़ पहाँ पहाँ थो जाओ नू चंगा नी लगना भी नहीं यार, पैसे दामे की करना मेरा श्रीरी ठीक नहीं है, सो साव तो पहला पहला शुक्र नरोगी काया, श्रीर ठीक होना चाहिए जी, बमारी लेसी है ते आन्दे रहने आपने पहे कमाली है, काम का यार, पर अधर श्रीर नहीं हो जाओ तो पहे कमाया, वो कबड़ आदे वेची रहे हैं, बिल्कुल जी, लिखो में आता है, थोड़े चैनल दे माध्यम दे नाद, हरेक दर्शक नू कहना है, जेड़ा पेशेंट्स डाइप्टिज दे प्लड़ प्रेशर दे, ठाइर्ज करना काई नाल कि आए जरूर करना चाहिए देगा चाहिए क्योंकि जडीया ओँ बमारियां दे नाल है तोनों नकसान होने हैं इनु शिरफ एक स्टेम सेल ही सेव कर सकता है और कोई दुनिया दे वेचे ताकत निए गी क्योंकि तुस्त द्वाईयां कई जाने हैं डेवे यहां दी मात्रा बदी जानी है पच्ची अमजी खाने वेक टैम तुवाद पजाय अमजी हो जानी है